तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रॉकी और रानी के शुरुआती दो दिनों के world wide box office collection के बारे में और जानेंगे फिल्म ने दुनिया भर से टोटल कितने करोड़ की कमाई की। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। करण जौहर के डायरेक्शन में बनी फिल्म rocky aur rani ki prem kahani, जिस फिल्म में हमें देखने को मिले एनर्जेटिक स्टार ranveer singh और उनके साथ नजर आई थी alia bhatt. फिल्म में लेजेंडरी सुपरस्टार धर्मेंद्र सर और साथ ही साथ जया बच्चन, शबाना आजमी भी देखने को मिले। अब जैसे ही ये फिल्म कल सिनेमाघरों में रिलीज हुई, फिल्म को रिलीज होते ही पब्लिक की तरफ से काफ़ी पॉजिटिव रिव्यूज मिले, क्योंकि जो जो लोग इस फिल्म को सिनेमाघर में देख के आए सभी का कहना था कि फिल्म में कॉमेडी भी अच्छी है, ड्रामा भी बढ़िया है, फिल्म के गाने भी सुपर डुपर हिट है। यानी कि लगभग पौने तीन घंटे की इस फिल्म में ऑडियंस को भर भर के एंटरटेनमेंट मिला, जिसके चलते ही फिल्म ने पहले दिन तो box office पर अच्छी खासी ओपनिंग ली, साथ ही साथ दूसरे दिन फिल्म के कलेक्शन में एक गजब की उछाल देखने को मिल चुकी है। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें फिल्म के दो दिनों के कलेक्शन के बारे में तो एक सौ अठहत्तर करोड़ के बजट में बनी फिल्म rocky aur rani ki prem kahani, जिसे दुनिया भर में चार हज़ार आठ सौ स्क्रीन पर रिलीज किया। दोस्तों रिलीज होते ही इस फिल्म ने अपने पहले दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन तेरह करोड़ दस लाख रुपए का किया, जो कि एक तरह से डिसेंट ओपनिंग रही। लेकिन मैंने आपको बताया कि फिल्म को रिव्यूज अच्छे मिले, जिसके चलते फिल्म के सेकंड डे की ऑक्यूपेंसी में एक बढ़िया ग्रोथ आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर rocky aur rani ki prem kahani को दूसरे दिन मॉर्निंग वाले शोज में जो ऑक्यूपेंसी मिली है वो कल के मुकाबले बारह से पंद्रह परसेंट ज़्यादा है। साथ ही साथ फिल्म के आफ्टरनून, इवनिंग और नाइट शोज की जो बुकिंग है वो भी पहले दिन के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो चुकी है। तो जो रिपोर्ट अभी तक आई है उसके मुताबिक rocky aur rani ki prem kahani अपने दूसरे दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है पंद्रह करोड़ पचास लाख रुपए। और इसी के साथ rocky aur rani ki prem kahani का शुरुआती दो दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है अट्ठाईस करोड़ साठ लाख रुपए। वही ऑल इंडिया ग्रॉस कलेक्शन चौंतीस करोड़ पच्चीस लाख रुपए। बताना चाहेंगे फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से नौ करोड़ पचपन लाख रुपए कमाए हैं। इसी के साथ दोस्तों रॉकी और रानी की प्रेम कहानी का शुरुआती दो दिनों में estimate world wide gross collection तिरालीस करोड़ अस्सी लाख रुपए का हो रहा है। अब दोस्तों कल है संडे, तो कल इस फिल्म के कलेक्शन में एक बड़ा उछाल देखने को मिल सकता है।